दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों कंप्यूटर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के वस्तुनिष्ठ जीएस संचय श्रृंखला में इस वीडियो में प्रस्तुत है प्रचालन तंत्र यानी operatingsystem से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग-2, जो आपके आगामी परीक्षाओं के कंप्यूटर खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है दोस्तों, एक फाइल जिसमें अल्पकालीन डेटा होता है जिसे मास्टर फाइल के साथ एक संयोजन के तहत प्रोसेस करता है, इस फाइल को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है sequential file, master file, random organisation file या ट्रांसमिशन फाइल, हस्तांतरण फाइल। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर ऑप्शन डी ट्रांसमिशन या हस्तांतरण फाइल कहा जाता है। याद कर लीजिए, हस्तांतरण फाइल या ट्रांसमिशन फाइल उसे कहते हैं जिसमें अल्पकालीन डेटा होता है जिसे मास्टर फाइल के साथ एक मेल यानी संयोजन के तहत प्रोसेस करता है। अगला प्रश्न है, वह प्रोसेस जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के टेक्निकल और मैनेजमेंट इशूज को डील करता है उसे क्या कहा जाता है? तो सही उत्तर है सॉफ्टवेयर प्रोसेस, ऑप्शन सी। दोस्तों आप जान लीजिए, सॉफ्टवेयर प्रोसेस सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के टेक्निकल और मैनेजमेंट इशूज को डील करता है। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट प्रक्रिया किसी सॉफ्टवेयर उत्पाद के विकास में अधिरोपित एक संरचना होती है। अगला प्रश्न है, एफएसएफ का पूरा नाम क्या है? तो उत्तर है free software foundation. Option D आपका सही उत्तर है। FSF free software foundation है। ये एक ऐसा संगठन है जिसमें सॉफ्टवेयर के अध्यत-, अध्ययन, वितरण, क्रिएशन आदि की पूरी स्वतंत्रता होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वास्तविक समय operatingsystem है? तो रियल टाइम operatingsystem यहाँ पर विंडोज सीई है। दोस्तों आप जान लीजिए, वास्तविक समय या रियल टाइम operatingsystem ऐसा प्रचालन तंत्र है जिसका विकास विशेष रूप से रियल टाइम कार्यों के लिए किया जाता है, जिन कार्यों को किसी समयावधि के अंदर पूरा न कर पाने की स्थिति में उस कार्य के परिणाम की गुणवत्ता कम या खराब हो जाए, उन्हें रियल टाइम कार्य सेवा के बिना समय नष्ट किए ही पूरा करते हैं। अगला प्रश्न है, वह प्रचालन तंत्र यानी operatingsystem जो वास्तविक समय के संदर्भ में समय के संदर्भ को पढ़ता है और उस पर प्रक्रिया करता है, आपको बताना है। ऑप्शन है time sharing system, batch system, real time system या त्वरित प्रतिक्रिया प्रणाली। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, रियल टाइम सिस्टम। आप जान लीजिए दोस्तों, रियल टाइम सिस्टम वह प्रचालन तंत्र है जो वास्तविक समय में संदर्भ को यानी रेफरेंस को पढ़ता है और उस पर प्रक्रिया करता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन वास्तविक समय या रियल टाइम प्रचालन तंत्र नहीं है? यहाँ पर देखिए V X works, Windows C E, R T Linux या पाम ओ एस। तो सही उत्तर है पाम operatingsystem. दोस्तों आप जान लीजिए V X works, R T Linux और विंडोज सी टी ये वास्तविक समय प्रचालन तंत्र हैं, जबकि पाम ओ एस इसमें शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, परस्पर संबंधित रिकॉर्ड के समूह को क्या कहते हैं? ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। सही उत्तर है डेटाबेस। दोस्तों किसी भी कंप्यूटर प्रणाली पर संचित आंकड़े जो होते हैं उनको कंप्यूटर डेटाबेस कहते हैं। इन आंकड़ों को किसी विशेष पद्धति का अनुसरण करते हुए संग्रहित यानी स्टोर किया जाता है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर प्रोसेस का मूल लक्ष्य डेटा को किसमें परिवर्तित करना होता है? तो उत्तर है दोस्तों कंप्यूटर प्रोसेस का मूल लक्ष्य डेटा को इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करना होता है। आप जान लीजिए कि जो कंप्यूटर का प्रोसेस या प्रक्रिया है इसका लक्ष्य आंकड़ों यानी डेटा को इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करना होता है। इसमें सूचनाएँ डिजिटल आंकड़ों के रूप में रहती हैं जिसे प्रोसेस कर उसे एक्सेस किया जाता है। अगला प्रश्न है, वह कौन सा operatingsystem है जो डिवाइस में स्वतः पूर्ण है और रोम में रहता है? तो ऑप्शन देखिए, batch operating system, real time operating system, embedded operation system, multi processor operating system या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है embedded operating system, option C. दोस्तों एम्बेडेड ऑपरेशन सिस्टम डिवाइस में स्वतः पूर्ण है और रोम में रहता है। एम्बेडेड प्रचालन तंत्र के मुख्य कार्य उसके कोड को निष्पादित करना है जो उपकरणों को अपना कार्य करने की अनुमति प्रदान करता है। अगला प्रश्न है, मल्टीपल कंप्यूटिंग टास्क के लिए मेमोरी में स्पेस के पुनर्विन्यास और आवंटन को क्या कहते हैं? मल्टी प्रोग्रामिंग, नेटवर्किंग, मल्टीटास्किंग या मेमोरी मैनेजमेंट? सही उत्तर है मेमोरी मैनेजमेंट। दोस्तों एक operating system multiple computing task के लिए स्मृति में स्पेस पुनर्विन्यास और आवंटन करता है जिसे मेमोरी मैनेजमेंट कहते हैं। ये प्रचालन तंत्र के द्वारा किए जाने वाले कार्यों में से एक है और इसके अतिरिक्त प्रक्रिया प्रबंधन, इनपुट आउटपुट युक्ति प्रबंधन और फाइल प्रबंधन का कार्य भी करता है। अगला है, सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य डेटा को किसमें बदलना है? तो उत्तर है, सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य डेटा को सूचना यानी इंफॉर्मेशन में बदलना होता है। कंप्यूटर के संचालन के लिए निर्मित प्रोग्रामों को सॉफ्टवेयर कहा जाता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन किसी फाइल को कंप्रेस्ड आर्किव से रिमूव करने की प्रक्रिया निर्दिष्ट करता है? ऑप्शन है डीकम्प्रेसिंग, एक्सट्रैक्टिंग, आर्किविंग, बंडलिंग या जिपिंग। तो सही उत्तर है एक्सट्रैक्टिंग। देखिए, एक्सट्रैक्टिंग किसी फाइल को संकुचित संग्रह से हटाने की प्रक्रिया को निर्दिष्ट करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर फाइल नेम के अंत में अंतर्विष्ट होता है और फाइल के प्रकार का निर्धारण करने में सहायता करता है? तो सही उत्तर है फाइल सबनेम, ऑप्शन ए। यहाँ पर आप देखिए, फाइल सबनेम कंप्यूटर फाइल के नाम के अंत में अंतर्विष्ट होता है और फाइल के प्रकार का निर्धारण करने में सहायता करता है, जैसे डॉट पीडीएफ, डॉट जेपीजे। तो इस तरह की जो फाइलें होती हैं वो कंप्यूटर फाइल सबनेम होता है। अगला प्रश्न है, किसका प्रयोग दस्तावेजों और प्रोग्रामों को संचित करने के लिए किया जाता है? देखिए, रिसाइकिल बिन, आइकन, फाइल या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है फाइल। दोस्तों, फाइल का प्रयोग डॉक्यूमेंट और प्रोग्राम को संचित करने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, मेमोरी मैनेजमेंट यानी स्मृति प्रबंधन क्या होता है? आपको बताना है स्मृति प्रबंधन क्या है। तो याद कर लीजिए दोस्तों, स्मृति प्रबंधन जो operatingsystem के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। स्मृति प्रबंधन यानी मेमोरी मैनेजमेंट operatingsystem का मुख्य कार्य है। ये प्राथमिक स्मृति का प्रबंधन करता है। तो याद रखिएगा, मेमोरी मैनेजमेंट operatingsystem का प्रमुख कार्य होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर विकास मॉडल लीनियर सीक्वेंशियल मॉडल भी कहा जाता है? तो सही उत्तर है वाटरफॉल मॉडल, ऑप्शन सी। दोस्तों, वाटरफॉल मॉडल एक अनुक्रमिक डिजाइन प्रक्रिया है जिसमें लगातार नीचे की ओर एक झरने की तरह रैखिक क्रम में आरंभ, विश्लेषण, डिजाइन, निर्माण, परीक्षण, उत्पादन, कार्यान्वयन और रख रखाव के चरण आते हैं। अगला प्रश्न है, एक ड्राइव के अंदर कितने प्राथमिक विभाजन होते हैं? आपको बताना है, सोलह, चार, दो या एक। तो सही उत्तर है एक। दोस्तों, एक ड्राइव के अंदर एक प्राथमिक विभाजन होता है। अगला प्रश्न है, वर्चुअल मेमोरी का आकार निर्भर करता है किस पर? ऑप्शन देखिए, एड्रेस लाइन पर, डेटाबेस पर, डिस्क स्पेस पर या ये सभी। तो सही उत्तर है वर्चुअल मेमोरी का आकार डिस्क स्पेस पर निर्भर करता है। आधुनिक प्रचालन तंत्र में हार्ड डिस्क और रैम स्मृति के मध्य सूचना का आदान प्रदान वर्चुअल स्मृति के माध्यम से बहुत तेजी से होता है। वर्चुअल स्मृति का आकार हार्ड डिस्क में वर्चुअल स्मृति के लिए आवंटित जगह पर निर्भर करता है।
अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, operatingsystem में आर ए जी का पूर्ण रूप क्या है आपको बताना है। तो सही उत्तर है रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ। याद कर लीजिए, operatingsystem में आर ए जी का मतलब होता है रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ। अगला है कि जब कंप्यूटर मशीन के इंस्ट्रक्शनों को एग्जीक्यूट करता है तो इंस्ट्रक्शन फेज के बाद एग्जीक्यूशन फेज को क्या कहते हैं? ऑप्शन है program cycle, Manish machine instruction, execution cycle, task cycle या मशीन साइकिल। तो सही उत्तर है एग्जीक्यूशन साइकिल। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, जब कंप्यूटर मशीन के निर्देशों को निष्पादित करता है तो इंस्ट्रक्शन फेज के बाद एग्जीक्यूशन फेज को एग्जीक्यूशन साइकिल कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस प्रक्रिया में लिंक ऑब्जेक्ट में जो चेंज होता है वो रिफ्लेक्ट नहीं होता और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में सेव हो जाता है? तो सही उत्तर है इम्बेडिंग। इम्बेडिंग। दोस्तों, अंतः स्थापना या इम्बेडिंग की प्रक्रिया में लिंक ऑब्जेक्ट यानी जुड़ने वाली फाइल या फाइल का कोई हिस्सा यदि कोई परिवर्तन होता है तो वो इम्बेडिंग की प्रक्रिया में मूल दस्तावेज में सेव हो जाता है। नक्शा इत्यादि को मर्ज करने की प्रक्रिया में इसका उपयोग होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो डेटा को प्रोसेस करता है और उसे सूचना में बदलता है? ऑप्शन है आपके कंप्यूटर, प्रोसेसर, केस, स्टाइलस। तो सही उत्तर है प्रोसेसर। ये प्रश्न बार-बार परीक्षाओं में पूछा गया है, तो याद रखिएगा दोस्तों, कंप्यूटर प्रणाली में डेटा को प्रोसेस कर उसे सूचना में परिवर्तित करने वाला इलेक्ट्रॉनिक उपकरण प्रोसेसर होता है। इसके माध्यम से किसी डेटा को प्रोसेस करके अपेक्षित फॉर्मेट में सूचनाएँ प्राप्त की जाती हैं। अगला प्रश्न है, जब कंप्यूटर दिए गए अनुदेशों पर कार्य करता है तो उसे क्या कहा जाता है? आपको बताना है। तो उत्तर है प्रोसेसिंग। दोस्तों, जब कंप्यूटर दिए गए अनुदेशों यानी कमांड्स पर कार्य करता है और इन अनुदेशों से एक सार्थक जानकारी प्रदान करता है तो इस प्रक्रिया को प्रोसेसिंग कहा जाता है। अगला प्रश्न है, ऑटोकैड में फ्री ऑर्बिट टूल किस टूल बार पर मौजूद होता है? तो देखिए महत्वपूर्ण है, उत्तर है मॉडिफाई। दोस्तों, ऑटोकैड में free orbit tool modify tool bar पर उपस्थित रहता है। ये टूल एक निश्चित बिंदु के आधार पर एक मॉडल के वर्तमान दृश्य को प्रदर्शित करता है। अगला प्रश्न है, रन करने के लिए वेट कर रहे प्रोग्रामों की सूचियों को क्या कहते हैं? Shells, the background, queues, page frames या लिस्ट। तो सही उत्तर है क्यूज। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, रन करने के लिए वेट कर रहे प्रोग्रामों की सूचियों को क्यूज कहते हैं और प्रोग्राम को उसके क्रम के अनुसार कब रन करना है इसका निर्धारण शेड्यूलर के द्वारा होता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से लीफो यानी बाद में आओ पहले जाओ संरचना बताइए। तो ढेर या चट्टा, पंक्ति, बिना पंक्ति या व्यूह रचना, तो सही उत्तर है ढेर या चट्टा। दोस्तों लीफो संरचना या लीफो स्ट्रक्चर का कंप्यूटर विज्ञान में प्रयोग किया जाता है, जिसे बाद में आओ पहले जाओ की संरचना में स्टैक किया जाता है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर एक सरल सिद्धांत गीगो का अनुसरण करता है, गीगो का फुल फॉर्म क्या है? तो उत्तर है गार्बेज इन गार्बेज आउट। याद कर लीजिए दोस्तों, कंप्यूटर विज्ञान में जी आई जी ओ एक सरल सिद्धांत है जिसका पूर्ण रूप है गार्बेज इन गार्बेज आउट, यानी कंप्यूटर से प्राप्त आउटपुट की गुणवत्ता उसमें डाले गए इनपुट की गुणवत्ता पर सीधे निर्भर करती है। जैसे किसी कंप्यूटर को अपर्याप्त गणितीय समीकरण इनपुट किया जाता है तो उत्तर के रूप में प्राप्त आउटपुट सही होने की कोई संभावना नहीं रहती है। अगला प्रश्न है, operatingsystem में राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग से क्या तात्पर्य है, आपको बताना है। तो उत्तर है प्रोसेस एलोकेशन पॉलिसी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख लीजिए दोस्तों, operatingsystem में राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग से तात्पर्य प्रोसेस एलोकेशन पॉलिसी से है। आप जान लीजिए, प्रचालन तंत्र में राउंड रॉबिन रिशेड्यूलिंग एक प्रक्रिया आवंटन है। operatingsystem में राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग के तहत प्रत्येक प्रक्रिया को निष्पादित करने के लिए एक निर्धारित समय प्रदान किया जाता है। अगला प्रश्न है, टाइम क्वांटम में क्या परिभाषित किया गया है? टाइम क्वांटम महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख सकते हैं। इसमें आपसे पूछा गया है कि टाइम क्वांटम में क्या परिभाषित किया गया है, तो उत्तर है round robin scheduling algorithm, R R S A यानी राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग एल्गोरिदम को टाइम क्वांटम में परिभाषित किया गया है। अगला प्रश्न है, सूचनाओं का वह समूह जो एक कंप्यूटर को निर्देश देता है वो क्या कहलाता है? तो उत्तर है प्रोग्राम। दोस्तों कंप्यूटर में प्रोग्राम शब्द कोडिंग के लिए प्रयोग किया जाता है, ये कंप्यूटर की विशिष्ट भाषा द्वारा किया जाता है। अगला है, कस्टमर अकाउंट्स के कनेक्शन की दैनिक प्रोसेसिंग को एक प्रोसेसिंग मोड में सिंप्लीफाइड किया जा सकता है, कैसे? तो उत्तर है बैच प्रोसेसिंग के द्वारा। दोस्तों कस्टमर अकाउंट्स के संशोधन की दैनिक प्रक्रियाओं को बैच प्रोसेसिंग मोड में सरलीकृत किया जा सकता है। अगला है, डिस्क की मुख्य डायरेक्टरी को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है रूट, फोल्डर, सब या नेटवर्क। तो सही उत्तर है रूट। दोस्तों डिस्क की मुख्य निर्देशिका या डायरेक्टरी को रूट कहा जाता है। निर्देशिका में विभिन्न प्रकार की फाइलों का समावेश होता है। रूट फाइल सिस्टम उस डिस्क विभाजन में निहित होता है जिसमें रूट निर्देशिका स्थिर होती है।
अगला प्रश्न है, कंप्यूटर के क्षेत्र में विंडोज एक्सप्लोरर से क्या तात्पर्य है? तो उत्तर है फाइल मैनेजर। दोस्तों, कंप्यूटर के क्षेत्र में विंडोज एक्सप्लोरर का तात्पर्य फाइल मैनेजर से होता है। अगला प्रश्न है, जब आप विंडोज में फाइल या डायरेक्टरी आइकन का चयन करते हैं और शिफ्ट तथा डिलीट कुंजियों को एक साथ दबाते हैं तो क्या होगा? देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि जब आप विंडोज में फाइल या डायरेक्टरी आइकन का चयन करते हैं और शिफ्ट और डिलीट कुंजियों को एक साथ दबाते हैं तो क्या होगा? तो उत्तर है, आप फाइल या डायरेक्टरी को अस्थायी रूप से हटाना चाहते हैं या नहीं, इस बात की पुष्टि करने के लिए एक संवाद बॉक्स प्रकट होगा। दोस्तों, जब विंडोज़ फाइल या निर्देशिका आइकन का चयन करते हैं और शिफ्ट और डिलीट कुंजी एक साथ दबाते हैं तो फाइल या निर्देशिका को अस्थायी रूप से हटाना है या नहीं, इस बात की पुष्टि के लिए एक संवाद प्रकट होता है। अगला प्रश्न है कि सब डायरेक्टरी बनाने के लिए किस एम एस डॉस कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तर है एम के डी I R. देखिए, सब डायरेक्टरी बनाने के लिए एम के डी I R निर्देश यानी कमांड का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, डायरेक्टरी या निर्देशिका को हटाने के लिए किस निर्देश का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है इरेज, आर डी, डेल या एम डी। तो सही उत्तर है आर डी। दोस्तों, निर्देशिका को हटाने के लिए आर डी निर्देश का प्रयोग किया जाता है। आर डी का आर डी का फुल फॉर्म रिमूव डायरेक्टरी होता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा निर्देश निर्देशिका या उपनिर्देशिका बनाता है? तो सही उत्तर है एम के डी I R. अगला प्रश्न है, फैट का पूरा नाम क्या है? तो कंप्यूटर शब्दावली में फैट का पूरा नाम फाइल एलोकेशन टेबल होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन यूजर नेम के साथ संख्याओं और वर्णमाला का एक कॉम्बिनेशन है जिसका प्रयोग यूजर अकाउंट को एक्सेस करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन है आपका password, user name, title name, host ID या स्क्रीन नेम। तो सही उत्तर है पासवर्ड। दोस्तों, पासवर्ड उपयोगी उपयोगकर्ता नाम के साथ संख्याओं और वर्णमाला का एक संयोजन है जिसका प्रयोग उपयोगकर्ता यानी यूजर अकाउंट को एक्सेस करने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, विशिष्ट प्रतिबंधों के आधार पर सॉफ्टवेयर के प्रयोग का कानूनी अधिकार किसके माध्यम से दिया जाता है? तो उत्तर है सॉफ्टवेयर लाइसेंस, ऑप्शन बी। आप जान लीजिए, सॉफ्टवेयर लाइसेंस के माध्यम से यूजर को विशिष्ट प्रतिबंधों के आधार पर सॉफ्टवेयर के प्रयोग का कानूनी अधिकार दिया जाता है। प्रत्येक सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते समय ये लाइसेंस दिखाई देता है और एक्सेप्ट करने के बाद ही सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, पासवर्ड यूजरों को किस कार्य के लिए सक्षम बनाते हैं? सिस्टम में शीघ्र प्रवेश, समय का दक्ष उपयोग, फाइलों की गोपनीयता रिटेन करने, फाइल स्ट्रक्चर सरल बनाने या स्पेशल होना महसूस करने के लिए। तो सही उत्तर है फाइलों की गोपनीयता रिटेन करने के लिए। तो याद कर लीजिए दोस्तों, पासवर्ड यूजर को फाइलों की गोपनीयता बनाए रखने के लिए सक्षम बनाते हैं। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में पासवर्ड सुरक्षा करता है किसका? तो सही उत्तर है तंत्र के अनाधिकृत अभिगमन से। दोस्तों, कंप्यूटर में पासवर्ड जो है सिस्टम के अनऑथराइज्ड एक्सेस से सुरक्षा देता है। पासवर्ड अल्फा न्यूमेरिक चयनित करना चाहिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, बोलचाल के शब्दों में भिन्नता को पहचानने की कंप्यूटर की क्षमता को क्या कहा जाता है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। सही उत्तर आपका हो जाएगा ये आवाज़ मान्यता, जिसको वॉइस रिकॉग्निशन कहते हैं। बोलचाल के शब्दों में भिन्नता को पहचानने की कंप्यूटर की क्षमता को आवाज़ मान्यता कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कोई ऑब्जेक्ट अपने आंकड़ों को तो छुपा लेता है मगर आ, कब तक पहुंच, कहाँ तक पहुंचने के लिए बाहरी कोड को अनुमति प्रदान करता है? तो उत्तर है वे विधियां जो डेटा पर ऑपरेट करती हैं। दोस्तों, कोई ऑब्जेक्ट अपने आंकड़ों को तो छुपा लेता है लेकिन वे विधियां जो आंकड़ों पर संचालन करता है उन तक पहुंचने के लिए बाहरी कोड को अनुमति प्रदान करता है। अगला प्रश्न है, प्रचालन तंत्र या operatingsystem के कार्य की श्रेणी क्या नहीं है? ऑप्शन है स्मृति प्रबंधन, वायरस से सुरक्षा, फाइल प्रबंधन या प्रोसेसर प्रबंधन। तो सही उत्तर है वायरस से सुरक्षा। दोस्तों, वायरस प्रोटेक्शन प्रचालन तंत्र के कार्य की श्रेणी नहीं है। अगला प्रश्न है, एक डॉक्यूमेंट जो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को कैसे यूज किया जाए इसका, इसको एक्सप्लेन करता है वो क्या कहलाता है? तो उत्तर है यूजर। दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक दस्तावेज जो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को किस प्रकार प्रयोग किया जाए इसका विवरण करता है, उपयोगकर्ता मैनुअल गाइड कहलाता है। अगला प्रश्न है, विंडोज एनटी के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? पहला है कि यह बहु उपयोगकर्ता operatingsystem है, यह बहुसंस्करण operatingsystem है, ये प्रोसेसर स्वतंत्र है और ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का समर्थन नहीं करता है। तो ऑप्शन डी आपका गलत है। आप याद कर लीजिए दोस्तों, विंडोज एनटी एक माइक्रोसॉफ्ट विंडोज पर्सनल कंप्यूटर प्रचालन तंत्र है जो उपयोगकर्ता और व्यवसायों को उन्नत क्षमता के सॉफ्टवेयर की ज़रूरतों को पूरा करता है।
अगला प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित की गई प्रोप्राइटरी तकनीक को जो दस्तावेज और अन्य वस्तुओं के संपुटन और जोड़ने को सहूलियत प्रदान करती है वो क्या है? ऑप्शन है D O M, modem, O L E या ओपन डॉक। तो सही उत्तर है ओ एल ई। दोस्तों ओ एल ई माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित की गई प्रोप्राइटरी तकनीक है जो दस्तावेज और अन्य वस्तुओं के लिंक्ड और एम्बेडेड ऑब्जेक्ट को जोड़ने में सहयोग प्रदान करते हैं। एम्बेडेड ऑब्जेक्ट का स्रोत फाइल से कोई संबंध नहीं होता है और लिंक्ड ऑब्जेक्ट स्रोत फाइल से जुड़ा हुआ होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जी यू आई घटक उपयोगकर्ता को एक सेट या एक या अधिक विकल्प चुनने की अनुमति देता है? ऑप्शन है आपके text box, radio button, check box या ड्रॉप डाउन लिस्ट। तो सही उत्तर है चेक बॉक्स। दोस्तों चेक बॉक्स उपयोगकर्ता को एक सेट से एक या अधिक विकल्प चुनने की अनुमति देता है। चेक बॉक्स रेडियो बटन के समान है, लेकिन इसका चयन करने का तरीका रेडियो बॉक्स से भिन्न होता है। अगला प्रश्न और आज के सेट का आखिरी प्रश्न है कि ओ एल ई के संबंध में कौन सा दो वस्तुओं के बीच कनेक्शन स्थापित करता है और एप्लीकेशन में डेटा डालता है? तो उत्तर है ओ एल ई के संबंध में दोस्तों आप जान लीजिए कि जो लिंकिंग है, लिंकिंग लिंकिंग दो वस्तुओं के बीच कनेक्शन स्थापित करता है और एम्बेडिंग जो है एप्लीकेशन में डेटा डालता है। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। ओ एल ई के संबंध में लिंकिंग दो वस्तुओं के बीच कनेक्शन स्थापित करता है और एम्बेडिंग एप्लीकेशन में डेटा डालता है। ओ एल ई का पूरा नाम ऑब्जेक्ट लिंकिंग एंड एम्बेडिंग है। ओ एल ई को माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किया गया है, जो दस्तावेजों और अन्य वस्तुओं को एम्बेड और लिंक करने की अनुमति देता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो कंप्यूटर के महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में। इसमें आपने operatingsystem यानी कंप्यूटर के प्रचालन तंत्र से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil service को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।